तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं pani puri. ये जो pani puri है झटपट बनकर तैयार हो जाता है। हेलो मॉम्स टू बी, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मैं हूं Swetha Sharma और आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूं हल्दीराम्स का pani puri. ये जो pani puri है आप बड़े ही आसानी से घर में बना सकते हैं। Pregnancy में बहुत सारी चीज़ों को हमें लिमिट में खाना होता है, उसी तरह से ये जो pani puri बनकर तैयार होने वाला है इसे आपको लिमिट में खाना है। चार से पाँच खाइएगा और लिमिट रखिएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम्स ना हो। इस बॉक्स में जो है सारी डिटेल्स दी गई हैं, आपको यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है और बैक साइड भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं। लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिफरेंट वे में बनाने वाली हूँ, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो ये है हमारा pani puri का किट। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए boiled चना, दो से तीन आलू जिसे आपको बॉईल करना है, और उसके बाद हमें चाहिए fresh coriander जिसे मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। यहाँ से हमें इसे ओपन करना है। उसके पहले मैं आपको एक बार टर्न करके भी दिखा देती हूँ। आपको यहाँ पर सारी डिटेल्स मिल जाती हैं, आप एक बार ज़रूर चेक करें जब भी आप परचेज़ करें। तो आप देख सकते हैं हमारे pani puri के अंदर जितने भी चीज़ें हमने यूज़ किया है वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ से हम ओपन कर सकते हैं। ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैंने इसे खुद से परचेज़ किया है एंड उसके बाद ये वीडियो बना रही हूँ। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर ओपन करते ही आप देख सकते हैं ये गोल्डन कलर का पैकेजिंग दिख जाता है। इसके अंदर एक ट्रे है, ट्रे के अंदर हमारे पानी Puris रखे हुए हैं। तो अभी मैं सारा एक एक रिमूव कर लूँगी एंड उसके बाद आपको सब कुछ दिखाने वाली हूँ।
आपको यहाँ पर ये भी ध्यान रखना है, ये पैक्ड गोलगप्पे हैं तो आपको मंथली वंस खाना अलाउड है, इससे ज़्यादा आप मत खाइएगा।
pani puri के अंदर जो भी stuffing होती है वो आपको खुद प्रिपेयर करना है। जैसे कि काला चना हम यूज़ करते हैं तो आपको उसे six to eight hours soak करना है। उसके बाद तीन से चार विजिल दीजिए, आपका चना जो है बॉईल होकर तैयार हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको दो से तीन आलू की रिक्वायरमेंट होंगी जो आप बॉईल कर सकते हैं आराम से, एंड धनिया भी ज़रूरत पड़ती है। इसके अंदर हमारा स्वीट स्पाइस्ड मैंगो सॉस है, इसमें हमारी pani puri का पेस्ट है जो हम पानी के अंदर मिक्स करने वाले हैं। Pani puri का जो पानी है उसके अंदर मिक्स करने वाले हैं। इसमें हमारी बूंदी है जो हम pani puri का जो मसाला है, pani puri का जो पानी है उसके अंदर मिक्स करने वाले हैं। तो इसके अंदर हमारी pani puri के puris हैं। तो चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताती हूँ इसका मेथड क्या है, हमें इसे कैसे बनाना है। तो मैंने यहाँ पर stuffing तैयार कर ली है और सारी चीज़ों को मैंने टेबल पे डिस्प्ले कर लिया है। अब मैं यहाँ पर बूंदी जो है उसे एक बाउल में डाल दूँगी और हाफ कप पानी भी डालूँगी ताकि हमारा जो बूंदी है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और जब हम इसे pani puri के पानी में डालें तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आए। तो यहाँ पर मैंने हाफ कप पानी डाल दिया है एंड इसे मैं थोड़ा सा मिक्स कर दूँगी। इसको इस तरह से मिक्स कर दें।
तो अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ pani puri का पेस्ट। जो पेस्ट हम पानी में डालने वाले हैं ये वो पेस्ट है। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही इजी वे में बनाया है इसे। आप इसे कप में लें, पहले इस तरह से आप कप में डाल दें या आप छोटी सी बाउल भी ले सकते हैं, उसमें डालें। फिर इसमें पानी डाल के इसे अच्छे से फेंट लें ताकि इसमें कोई भी गुठली ना बने। अगर आप पानी में डायरेक्ट डालते हो तो ये अच्छे से मिक्स नहीं होने वाला है। तो इसे इस तरह से कप में या स्मॉल बाउल में लें, पानी डालें और मिक्स कर लें। आपका पेस्ट अच्छे से मिक्स हो जाएगा एंड उसके बाद आप इसे बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र करें। तो यहाँ पर मैंने हाफ कप पानी डाल दिया है एंड इसे मैं थोड़ा सा मिक्स कर दूँगी। इसको इस तरह से मिक्स कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो मैंने यहाँ पर 750 ml पानी यूज़ किया है और जो ये पेस्ट मैंने पानी में फेंटा था अब मैं इसमें मिक्स कर दूंगी। तो
तो अब हमने जो ये कप में मिक्स किया है इसे लेंगे और इस बाउल के पानी में डाल देंगे एंड अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है, जिसके अंदर धनिया और पुदीना का टेस्ट है। जो कप में थोड़ा सा बचा है वो भी मैं यूज़ करूँगी। ये मैंने डाल दिया और इसे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मैं एक बार बड़े वाले स्पून से इसे मिक्स करूँगी और आपको यहाँ दिखा देती हूँ कि इसका जो पानी का कलर है, pani puri का जो हमारा मेन पानी होता है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अब हम यहाँ पर जो हमारी मीठी चटनी है उसे कट कर लेते हैं इस पर और इस बाउल में मैं ट्रांसफ़र कर दूँगी। ये जो मीठी चटनी है इसमें खट्टी मीठी टेस्ट है और इसके अंदर ब्लैक पेपर भी है। तो यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ मैं। हमने यहाँ पर बूंदी को जो पानी में सोक करके रखा था, अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे पहले एंड उसके बाद हम अपने pani puri का जो पानी है उसमें ट्रांसफ़र करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ट्रांसफ़र कर दी है और डालते ही क्या यम लग रहा है, टेस्टी लग रहा है। मुंह में पानी आ चुका था मेरे जब मैं ये रेसिपी बना रही थी। बहुत ही मुश्किल से कंट्रोल किया है, ये पूरा रेसिपी मैंने शूट किया है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो देखते देखते pani puri खाने का मन कर रहा है या नहीं।
तो अब मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाली हूँ जो हमारे pani puri का जो पूरी है वो किस तरह से पैकेजिंग में हमें मिला हुआ है। तो यहाँ पर मैं इसे कट कर लूँगी। इस पैकेट को बहुत ही केयरफुली हमें हैंडल करना है क्योंकि इसके अंदर हमारी puris हैं तो दब सकती हैं तो टूट भी सकती हैं, तो बहुत ही आराम से आपको हैंडल करना है। ये देख सकते हैं आप हमारी puris यहाँ पर इस तरह से पैकेजिंग में हमें मिल जाती हैं।
यहाँ पर दो पूरीज़ मुझे क्रैक मिले थे, बाकी सारे पूरीज़ बहुत ही अच्छे वे में पैकेजिंग की गई थी। यहाँ पर जो pani puri का साइज़ है वो भी मीडियम है, कोई उतना छोटा भी नहीं है। तो stuffing बहुत ही अच्छे से इसके अंदर हमारी आ जाएगी और खाने में तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो अब मैं यहाँ पर सबसे पहले मीठी चटनी डालने वाली हूँ एंड उसके बाद जो हमने आलू का stuffing बनाया था वो पूरी के अंदर डाल दूँगी और प्लेटिंग कर लूँगी। पहले मैं यहाँ पर तीन से चार जो puris है हमारी उसे प्लेटिंग कर लूँगी। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ। फिर से हम यहाँ पर मीठी चटनी लेंगे। अब आलू का जो हमने फिलिंग बनाया है वो ले लेंगे। I am sorry for the disturbance अगर आपको वीडियो में डिस्टर्बेंस आ रही हो। अब हम दूसरा पूरी लेंगे, फिर से हम इसे stuffing करेंगे, मीठी चटनी डाल देंगे और जो हमने यहाँ पर आलू लिया है, आलू की जो stuffing बनाई है उसे भी स्टफ़ करेंगे। यहाँ पर मैंने चार puris ली हैं जिसके अंदर मैंने ये खट्टी मीठी चटनी डालकर आलू की फिलिंग करी है और मेरा जो pani puri का प्लेट है बनकर तैयार है। मैं आपको दिखा देती हूँ। अब मैं इस बाउल में पानी लेने वाली हूँ। pani puri का जो ये पानी है उसे सर्व करने वाली हूँ। देख सकते हैं आप, बहुत ही टेस्टी लग रहा है, मुंह में पानी आने वाला हाल हो रहा है। तो अब मैं यहाँ पर आपको खा के बताने वाली हूँ कि इसका टेस्ट कैसा है। तो ये रहा पहला बाइट।
तो ये लिया हमने पूरी और ये गया पानी के अंदर एंड then उसके बाद मेरे मुंह में।
pani puri का जो टेस्ट हमें मिलता है वही टेस्ट है यहाँ पर, ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है। वैसे भी हमें pregnancy में ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाना होता, तो pregnancy के हिसाब से ये जो pani puri है बहुत ही यम और टेस्टी है। मुंह में जाते ही बहुत ही अच्छे से खुल जाता है और पूरी जो हमारी बहुत ही क्रिस्प क्रिस्प है, पूरी जो हमारी बहुत ही क्रिस्प है, खाने में पता चलता है कि हाँ हमने pani puri हम खा रहे हैं। ये जो puris हैं आटे और sooji से मिक्स करके बनाया गया है, वही टेस्ट आएगा जो आप स्ट्रीट साइड खाते हो। आप देख सकते हैं कितना यम लग रहा है ये, मुंह में पानी आ चुका था मेरे बनाते बनाते। आपके घर में अगर किसी और को भी खाना हो तो आप इसके अंदर थोड़ा सा चाट मसाला और रेड चिली पाउडर भी ऐड करके दे सकते हैं, लेकिन आप इसे बिल्कुल ऐसे ही खाइए। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आपने देखा होगा स्टेप बाय स्टेप मैंने pani puri कैसे बनाया, बहुत ही आसान है, ज़रूर बनाइएगा और आकर ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपका pani puri कैसा बना। अगर आप मुझे इस वक्त फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करिएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। अगर आप मुझे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आज का वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching और मैं आपको जल्द मिलूंगी मेरे अगले वीडियो में। Happy pregnancy, take care, bye bye.
डिस्क्लेमर, pregnancy में आप 4 से 5 खा सकते हैं। pani puri recipe इस वीडियो में जो दिखाई है ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, तो ये एक आपको alternate ऑप्शंस मिल जाता है जो आप इसे अपने घर पर लाकर बनाकर हाइजीन वे में खा सकते हैं। आपको यहाँ पर ये भी ध्यान रखना है, ये पैक्ड गोलगप्पे हैं तो आपको मंथली वंस खाना अलाउड है, इससे ज़्यादा आप मत खाइएगा। पहले एक खाइएगा, थोड़ी देर वेट करिएगा, अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स नहीं होते हैं तो आप 4 से 5 खा सकते हैं, लिमिट में खाइएगा। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप सोच रहे हैं इसे मंगवा कर खाने की तो आप अपने डॉक्टर से एक बार सलाह ज़रूर लें एंड then खाइएगा। जैसे कि हम सबको पता है COVID-19 का जो सिचुएशन चल रहा है, इसमें हम अगर बाहर का खाना खाना अवॉइड करें तो ये हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। pregnancy में अक्सर pani puri खाने के लिए बहुत ही मन करता है, तो ये एक alternate वीडियो है। आप अगर खाना चाहते हैं तो आप खा सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।